बताया जाता है कि संसार में सबसे मोह माया जनक वाली चीज़ अगर कोई मानी जाती है तो वो स्त्री है। चाणक्य नीति के अनुसार ये भी बताया गया है कि स्त्रियों से पुरुष जितना दूरी बनाकर रहें उनका जीवन उतना ही सुखमयी और आनंदमयी होगा। लेकिन मैं बता दूं, आज की सृष्टि में, आज के इस संसार में काफ़ी ज़्यादा पुरुष ऐसे हैं जो स्त्रियों के मोह माया में इतना ज़्यादा पागल हैं, इतना विचार करते रहते हैं रात दिन को स्त्रियों के बिना एक पल भी और एक सेकंड नहीं रह सकते। लेकिन चाणक्य नीति ये भी कहती है कि पुरुष के जीवन में स्त्रियों का रहना बहुत ज़रूरी है। तो वहीं कुछ पुरुष ये कहते हैं, मैं क्या करूं, मुझे नींद ही नहीं आती बिना स्त्री के साथ सोने से, बिना स्त्री के साथ रहने से, बिना स्त्री से बात किए हुए। काफ़ी सारे लोगों का ये भी कहना होता है कि कभी-कभी ऐसा होता है कि हम सोचते हैं स्त्रियां हमारे बस में हो जाएं। कभी-कभी हम जिस लड़की को पसंद करते हैं या चाहते हैं या जिस स्त्री के मोह माया में हम पागल हैं, जिसका विचार रात दिन हम करते रहते हैं अपने दिमाग में और दिल में, उस स्त्री को हम पा नहीं सकते। उस स्त्री के लिए हमको क्या करना चाहिए? देखो, तरह-तरह के टोटके बताए जाते हैं, तरह-तरह के वशीकरण बताए जाते हैं, तरह-तरह के तरीके बताए जाते हैं स्त्रियों को अपनी तरफ आकर्षण करने के और आकर्षित करने के लिए। लेकिन वो सारी की सारी चीज़ें फेक मानी जाती है। हाँ कि बहुत सारे सोशल मीडिया पे ये भी चीज़ों का जिक्र हुआ है कि आप स्त्रियों को ये चीज़ खिला दो, स्त्रियां आपके बस में हो जाएंगी, आपके बिना रह नहीं पाएंगी। स्त्रियों को ये चीज़ ला के दे दो, रात में ये चीज़ें कर लो, ये सारी की सारी चीज़ें बकवास होती हैं। मैं सीधा बता रहा हूँ, स्त्रियों के प्यार में पागल होने का कोई भी फ़ायदा नहीं होता है। अगर आप ये सोच रहे हो कि स्त्रियां हमारे प्यार में पागल हो जाएं, स्त्रियों के बिना मैं रह नहीं पाऊँ, तो ये आप अपनी ज़िंदगी का सबसे बड़ा भूल कर रहे हो दोस्तों। इस चीज़ को नोट रखना हमेशा कि बड़े से बड़े युद्ध, महाभारत और इतिहास भी गवाह है कि जो भी कुछ आज तक घटना घटित हुआ है उसमें 75% योगदान स्त्रियों का ही माना जाता है। इसलिए मैं ये कहना चाहूँगा आज की इस वीडियो के माध्यम से, आप स्त्रियों को अपने तरफ आकर्षित करने के लिए, बल्कि स्त्रियों के प्रति आकर्षित होने के लिए ना सोचते हुए अगर आप अपने बारे में सोचें, अपने अच्छे भविष्य के बारे में सोचें, तो शायद आपका जीवन और सुखमयी और आनंदमयी होगा। इस चीज़ को नोट रखना। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो पे लाइक करना, चैनल पे नए हो ना दोस्तों सब्सक्राइब कर लेना।